प्रेसिंग और प्रेसिंग और कलरेंगे प्रेसिंग और कलरेंगे पेस्ट स्टिकर्स और डॉटेड शेप्स कलर दा ब्लैंक एरिया टू चिल्रेन यहाँ पे दो आईस्ट्रीम आपको दी हुई है और कुछ शेप्स दिये हैं और यह आपको एक पेस्ट आपकी बुक्सेट में मिला होगा इसमें भी देखें शेप्स दिये हैं स्क्वाइर आपने यहाँ से स्क्वाइर सेप्स को रिमूव करना है और इस आईस्ट्रीम में और इस आईस्ट्रीम दोनों आईस्ट्रीम में पेस्ट करना है सेम ऐसे ही आपने यहाँ से सर्कल को रिमूव करना है और यहाँ पर भी सर्कल है वहाँ पेस्ट करना है एरिया है, उसको आपने क्रियों कलर से कलर करना है Fine next People People who help us टेलर चिल्रन जो हमें help करते हैं टेलर जो हमारे cloths को सिलते हैं उनको हम टेलर कहते हैं वो किस परकार से help करते हैं और उनकے पास क्या-k10 होते हैं उसके बारे में यहाँ पर है देखिए यह टेलर है जो cloths को सिल रही है आपको दिख रहे हैं यहाँ पर cloths आप देखते हैं यह कौन-कौन से tools यूज करती है sewing machine, thread, pin, needle, scissors, button, thumb cap, again button, safety pin, needle and इसको बोलते हैं seam ripper और यह है inch tape next people who help us cobbler cobbler, cobbler उसे कहते हैं जो हमारे shoes को बनाता है और आपने poem भी सीखी थी ना cobbler, cobbler, mend my shoe सो देखते हैं यह कौन-कौन से tools यूज करता है thread, needle, sandal, hammer, pin, hammer then stand, shoes बनाने के लिए यह stand यूज करते हैं इसको बोलते हैं bread dwell और यह है glue और यह है scissors इससे यह लोग shoes बनाते हैं next my clothes याने कि आपके कपड़े match the similar type of clothes children यहाँ पर जो same same cloths हैं उनको आपने यहाँ पर match करना है अब देखते हैं यह cap है cap से cap को देखे हैं already यहाँ ने match किया हुआ है अब आपने देखना है कौन-कौन से the same है उनको करना है हमें like यह frog है तो frog को frog से करेंगे यह pant है pant को pant से करेंगे यह t-shirt है t-shirt को t-shirt से करेंगे यह shoes है shoes को shoes से करेंगे next my clothes paste a picture of your favorite clothes children यहाँ पर आपको आपका जो भी favorite cloths है उसकी एक picture कहीं से भी आपको नेज़ पर या नहीं से भी cutting मिल जाए आपने यहाँ पर paste करनी है any favorite cloths t-shirt या pen lower whatever what is your favorite cloths next be a designer आप अब designer बनेंगे design your own cloths using colors and patterns of your choice चलनन यहाँ पर आपको अपनी मर्जी से design बनानी है यानी की pattern बनाना है और color करना है t-shirt है यह shoes है यह और यह gloves है next choose the right cloths चिलन यहाँ पर आपको right cloths को choose करना है circle what you wear on the body part shown यहाँ पर body parts आपको दिखाया गया है और कुछ cloth दिखाया गया है अब आपको choose करना है कौन से body parts में कौन सा cloths हम पहनते हैं like this is leg तो leg में हम frog पहनेंगे नहीं socks पहनेंगे yes cap पहनेंगे नहीं तो यहाँ पर किसको circle करना है children आपको socks को नीचे देखते हैं क्या है यह head है head पर हम क्या पहनते है cap यह cap है तो इसको हम circle कर देंगे और यह pant है और यह shoes है तो इन दोनों को नहीं करेंगे नीचे देखते हैं क्या है hand hand में हम क्या पहनते है children gloves पहनते है और सबसे पहले क्या दिया है shoes इसको नहीं करेंगे t-shirt इसको भी नहीं करेंगे gloves इसको हम circle कर देंगे next meet letter F यहाँ पर letter F से मिलेंगे finger trace the letter F and color it finger से आपको letter F को trace करना है और color करना है F for flag F for fan F for fox F for frog and F for fish next meet letter F color the pictures that begin with the letter F children आपको यहाँ पर जो भी picture F से start होती है उसको आपने color करना है C for cap होता है तो इसको नहीं करेंगे F for fly तो इसको हम color कर देंगे F for fly इसको भी हम color कर देंगे fly मतलब makhi यह foot है F for foot foot को भी हम color कर देंगे और यह है car C for car होता है तो इसको नहीं करेंगे देखते हैं हमें किसको किसको color करना है flower fly and foot so children यहाँ से आपकी class यह वाला chapter over होता है अब आपकी जो यह workbook है इनमें भी काम करना है तो page number 25 and page number 26 आपने work करके whatsapp group पे send करना है थैंक यू क्ट दो